हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पर। दोस्तों मेरा नाम है udit saini और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने sri dev suman university के 6th semester के फॉर्म्स को ऑनलाइन फिल कर सकते हैं। तो दोस्तों जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर फॉर्म फिल करने के लिए सबसे पहले आपको जो आपका क्रोम ब्राउज़र है इसको ओपन कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों अब आपको सर्च करना होगा sdsuvnet। अब दोस्तों यहाँ पर जो पहली वेबसाइट आई है आपको इसको ओपन कर लेना है। अब दोस्तों आपके सामने यहाँ पर इस टाइप से एक पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों जो पहले वाला लिंक है आपको इसको ओपन कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर जो ऊपर की तरफ थ्री डॉट्स आ रहे हैं आपको इन पर क्लिक करके नीचे की तरफ जो डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन आ रहा है इसको इनेबल कर देना है। तो दोस्तों अब आपको यहाँ पर जाना होगा फिल एग्जामिनेशन फॉर्म में। यहाँ से दोस्तों आपको जाना होगा इस पहले वाले लिंक पर fill examination form even semester, इस वाले पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना एनरोलमेंट नंबर और रोल नंबर डालकर इसको सबमिट कर देना है। चलिए दोस्तों यहाँ पर मैं अपनी डिटेल्स फिल कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अपनी डिटेल्स फिल कर दी हैं। अब इसको कर देते हैं यहाँ से सबमिट। तो देखिए दोस्तों आपके सामने यहाँ पर इस टाइप से एक पेज ओपन होकर आ जाएगा। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर आप ऊपर की तरफ इसमें देख सकते हैं जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है वो यहाँ पर आपको शो हो रहा है। तो दोस्तों आपको यहाँ पर इस रजिस्ट्रेशन नंबर को कॉपी कर लेना है। इसके बाद देखिए दोस्तों आपको इस फॉर्म में ज़्यादा कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको नीचे की तरफ दिए हुए सब्जेक्ट्स आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेने हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ये तीनों सब्जेक्ट मेरे पास हैं, इनको मैं कर देता हूँ चेक। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने अपने जो सब्जेक्ट्स हैं वो सिलेक्ट कर लिए हैं और यहाँ पर दोस्तों जो आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है इसको आपको कॉपी कर लेना है। तो दोस्तों आपको जो डिटेल्स है यहाँ पर बहुत ही केयरफुली भरनी है, इसमें कोई भी मिस्टेक आपको यहाँ पर नहीं करनी है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने जो अपना फॉर्म है वो कंप्लीट कर लिया है। इसको कर देते हैं हम यहाँ पर सेव एंड प्रोसीड। इसके बाद कर देते हैं दोस्तों इसको फाइनल सबमिट। इसको कर देते हैं यहाँ से ओके। तो दोस्तों यहाँ पर हमने अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर दिया है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी जो एग्जाम की फ़ीस है वो यहाँ पर पे करनी होगी। उसके लिए देखिए दोस्तों आप ऊपर की तरफ यहाँ पर देख सकते हैं पे एग्जामिनेशन फीस का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जो रजिस्ट्रेशन नंबर हमने कॉपी किया था वो यहाँ पर पेस्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डाल देना। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और मोबाइल नंबर दोनों डाल दिया है। अब आपको यहाँ पर जो ऑप्शन आ रहा है पे फीस का, इस पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं फ़ीस का पेमेंट करने के लिए यूपीआई मेथड को सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर दोस्तों मैं अपनी यूपीआई आईडी डाल देता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मैं अपनी यूपीआई आईडी डाल दी है। अब इसको कर देता हूँ पे नाउ। तो देखिए दोस्तों जो आपका पेमेंट एप्लीकेशन है उस पर एक रिक्वेस्ट गई होगी, अब उसको वहाँ से आपको अप्रूव कर देना है।
तो देखिए दोस्तों जो हमारी पेमेंट है यहाँ पर सक्सेसफुल हो चुकी है। अब दोस्तों आपके सामने जो पेज है इसको सेव करने के लिए आपको यहाँ पर ऊपर कोने में देखिए आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा होगा, आपको इस पर क्लिक करना होगा। अब दोस्तों आपके सामने जो पीडीएफ का ऑप्शन आ रहा है आपको इस पर क्लिक करना होगा। यहाँ से दोस्तों आप इसको सेव कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इसको रीनेम कर दिया है, अब इसको कर देते हैं यहाँ से सेव। तो दोस्तों अब इसको यहाँ से हम क्लोज़ कर देते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने जो अपनी फ़ीस का पेमेंट है वो कर लिया है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर जो आपका एग्जामिनेशन फॉर्म है वो डाउनलोड करना होगा। इसके लिए दोस्तों आपके सामने यहाँ पर जो ऑप्शन आ रहा है ये सेकंड वाला, इसको क्लिक करना होगा। तो देखिए दोस्तों अब आपको यहाँ पर अपना एनरोलमेंट नंबर और रोल नंबर डालकर फिर से जो आपकी डिटेल्स है वो यहाँ पर फिल कर देनी है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने जो अपनी डिटेल्स हैं वो फिल कर दी हैं। अब इसको कर देते हैं यहाँ से सबमिट। तो देखिए दोस्तों जो हमारा एग्जामिनेशन फॉर्म है वो हमारे पास यहाँ पर ओपन हो चुका है। अब इसको दोस्तों आपको सेव करने के लिए फिर से यहाँ पर ऊपर की तरफ जाना होगा। यहाँ पर जो ये ऑप्शन आ रहा है आपको इस पर क्लिक करना होगा। अब दोस्तों फिर से जो पीडीएफ का ऑप्शन आ रहा है इस पर टैप करना होगा आपको। यहाँ पर चलिए इसको रीनेम कर लेते हैं, इसको कर देते हैं यहाँ से सेव। तो दोस्तों जो आपका 6th Semester का एग्जामिनेशन फॉर्म है वो यहाँ पर फिल हो चुका है। तो दोस्तों आप भी यहाँ पर इस तरीके से अपना एग्जामिनेशन फॉर्म को यहाँ पर फिल कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, और वीडियो अच्छी लगे दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना। धन्यवाद दोस्तों।